इससे पिछली वीजियो में हमने सिखा था कि किस तरह से हम Reading Comprehension की तैयारी कर सकते हैं और हमने Sample Passage के तौर पर The Savior of Mankind को पढ़ना शुरू किया था और हमने क्या किया था हमने सबसे पहले जुमले को पढ़कर सबंजने की कोशिश की थी और फिर उस पर एक सवाल तश्कील दिया था अब हम इसी टेक्नीक को अपनाते हुए अगला जुमला पढ़ते हैं आप ही मेरे साथ मिलकर पढ़ने की कोशिश कीजिए इसे पिछले जुमले में हमने पढ़ा था कि बात हो रही थी अर्ब की सरजमीन की साथ के मुतालिक कि वो एक सहरानुमा जगा है जहां पर धूब बड़ी शिदत से होती है और रेत के टीले वगएरा पाई जाते हैं तो अब आपके ख्याल में यहाँ इस से क्या मुराद है इस स्टारी स्काई है इसने उभारा है किसको इमाजिनेशन को यानि तखयल को और किसके तखयल को वो कि पोइट्स यानि शोरा और ट्रावलर्स यानि मसाफिर यानि इसका तारो भरा आस्मान जो है वो शारो और मसाफिरों के लिए बड़ी दल्चस्पी का बाइस है अब इससे मुराद ये है कि ये इसकदर खुबसूरत मन्जर है यानि जो सितारों भरा आस्मान सहरा में देखने को मिलता है ऐसा शहरों वगारे में कमी देखने में नजर आता है उसकी दो वजोहत होती है एक तो ये कि सहरा के जो زमीन है वो खासी हमवार होती है लहाजा बहुत दूर तक आस्मान को देखा जा सकता है और दूस sudden ये भी होती है के शेहरों में जिस तरह से जिससे फिजा बहुत गर्ड आलूद हいき है लेहाज़ वहाँ पर आस्मान इसकदर सफाई से नहीं दिखाई देता लेकिन सहरा में अक्सर ये देखने को मिलता है कि जो आस्मान है वो सितारों से पूरी तरह से भरा हुआ होता है तो यकीनन अगर किसी को ऐसे आलाके में सफर करने का मौका मिले और उसे ये मनजर देखने को मिले तो उसका दिल करेगा कि वो बार बार वहाँ जाए या फिर अगर किसी शायर का उस आलाके से गुजर हो और उसे ये दिल्चस्प मनजर ये नजारा देखने को मिले तो यकीनन उसके दिल में ख्याल उबरेगा कि वो उसके मुताले कोई शेयर वगारे लिखे या फिर कोई नजम तश्कील दे जैसे कि यहां मैंने आसान अर्दू तरजमे के साथ लिखा है इसके सितारों से भरे आसमान ने शायरों और मुसाफरों के तख्यूल को तहरीक दी है तो अब इस अगले जमले को भी अच्छी तरह से पढ़ लेने और समझ लेने के बाद हमने क्या करना है बिल्कुल सही अब हमने तश्कील देना है एक सवाल या फिर आप यूँ भी कह सकते हैं कि इस जमले को पढ़ लेने के बाद आपके जहन में क्या सवाल आता है जी हाँ बिल्कुल सही मेरे सहन में जो सवाल आ रहा है वो ये है कि अर्ब के सहरा का जो रात का मनजर होता है यानी सितारों भरे आसमान का जो मनजर है इसका शायरों और मसाफिरों पर क्या असर होता है या फिर ये नजारा किस हद तक मतासिर कुन है तो लहाजा अब हम यहाँ पर लिखते हैं question number two और अब हम इसी बात को English में लिखेंगे यानि एक सवाल English में तश्कील देंगे आप भी इस अमल को साथ साथ प्रैक्टिस करने की कोशिश कीजिए तो यहाँ आप देख सकते हैं जैसे कि मैंने उर्दू में डिसकास किया था उन्ही सवालों को मैंने अब यहाँ English में लिख दिया है पहला सवाल है मिलकर पढ़ते हैं या फिर इस तरह से भी इस सवाल को सश्कील दिया जा सकता है या रात के वक्त अर्ब के इस अलाके में आस्मान को मनजर है वो किस कदर मुतासर कुन होता है तो चलिए अब मिलकर जुम्ले में मौजूद information को पढ़ते हैं और देखते हैं कि क्या ये इन सवालों का जवाब है यहां हम its की जगह starry sky of Arabia लिखते हैं तो बात मजीद वाज़ हो जाएगी अब मिलकर पढ़ते हैं starry sky of Arabia has excited the imagination of poets and travelers या फिर इसके जवाब यहूं भी लिखा जा सकता है starry sky of Arabia has greatly affected the imagination of poets and travelers जो के सवाल के एन मताबिक हो जाएगा इसी तरह से जो दूसरा सवाल था how impressive is the view of the night sky in Arabia तो इसके जवाब में भी इसी सवाल को मजीद थोड़ा सा तर्तीब दे सकते हैं तरह से कहा जा सकता है starry sky of Arabia has impressed the imagination of poets and travelers जो के इस सवाल के एन मताबिक जवाब बनता है इसके इलावा भी अगर आप अपने अलफाज में इसको और भी किसी अंदाज में तर्तीब देना चाहें तो आपको किसी किसम की भी रुकावट महसूस नहीं करनी चाहिए बस सिर्फ आपको इस बात का ध्यान रखना होगा कि इस information के इलावा मजीद किसी इजाफी या फालतू बात को बीच में शामिल ना किया जाए जैसे कि यह जो दूसरा सवाल था How impressive is the view of the night sky in Arabia इसका जवाब यह भी लखा जा सकता है और फिर अगले जमले में कहा जा सकता है अब अगर गौर से देखा जाए तो इससे जो पिछला जमला था उसमें भी तक्रीबन यही बात हो रही थी कि अरब की जो सर्जमीन है उसकी साखत बगार कैसी है या वो देखने में किस तरह से लगती है तो अब यहां इस बात को भी जेरे गौर लाया जा सकता है कि अगर यह जो पहला सवाल था हमारा इस किसम का सवाल इमतिहान में आ जाए और उसमें जो उसके वेटिज है या मार्क्स हैं जादा हो जैसे कि यह तीन नबर का सवाल दे दिया जाए यानि सब्जेक्टिव टाइप क्वेस्टिन में यह सवाल आ जाए तो फिर उसके जवाब में आप इस पैसेज के इन पहले जो दो जुमले हैं इन दोनों को ही शामल कर सकते हैं आरेबिया से लेकर ट्रेवलर्स तक यह इसका मुकमल जवाब बन जाएगा तो पहले सवाल पढ़ते हैं और अब इस मुकमल जवाब को मिलकर पढ़ेंगे सवाल है और जवाब बनेगा और जवाब बनेगा इस तरह से अब आपको यहाँ इस बात की भी अच्छी तरह से समझा गई होगी कि इस बात का भी ध्यान रखना बहुत जरूरी है कि यह देखा जाए कि सवाल कितने नमबरों का है और फिर उसके मताबक तफसील से उसका जवाब लिखा जाए लेकिन दूसी तरह अगर आपसे सिर्फ इतना ही पूछा जाए कि वाट इस दी इफेक्ट अफ दे स्टारी स्काइ ओफ अरेबिया और यहाँ यकीनन यह एक आद नमबर का ही होगा और इसके साथ इसकी वेटेज या मार्क्स लिखे हो कि यह सिर्फ एक नमबर का है तो फिर आप इसमें सिर्फ इतना ही जवाब लिखेंगे इस स्टारी स्काइ इस एक्साइटे दी इमेजिनेशन उफ पॉइट्स एंड ट्रेवलर्स और इसमें मजीद पिछली बात को लिखकर वक्ट जाय करने से भी बच सकते हैं चलिए अब पढ़ते हैं अगला जुमला इट वाज इन दिस लैंट दे रसूल वास बॉर्न इन दे सिटी अफ मक्का विच इस अबाउट 50 माइल्स फ्रॉम दे रेड सी रेड सी कहते हैं बहीरा एहमर को जैसे की यहां इस नक्षे में आप देज सकते हैं ये जो इलाका है यहां से शुरू होता है यह सारा ये तमाम इलाका जो है ये है 아र्ब का इलाका और इस तरफ अगर आप देखें यहां हलका सालिका है रेड सी यानि भीरा एहमर और इस तरफ है ये साथी अरेविया और यहां अगर आप देखें रेट सी के करीब ये है मक्का का इलाका यानि मक्का का शहर तो इस जम्ले में ये बताये गया है कि ये वही जमीन है जहां पे रसूल सल्ले लाव अलेवाले वासलम मक्का के शहर में पैदा हुए जो बहीरा एहमर से पचास मील के फासले पर है तो हमने इस जम्ले को पढ़कर समझ लिया है अब हमने क्या करना है हमने सवाल तश्कील देना है बिलकुल सही आप भी साथ साथ लिखने की कोशिश कीजिए ये हो जाएगा हमारा तो इस इंफर्मेशन को पढ़ने के बाद आपके जहन में क्या सवाल आता है यानि इसमें क्या बताया गया है इसमें पहली तो ये बात बताई गई है कि रसूल अल्लाव अल्यवाले वासलम जो है वो किस शहर में पैदा हुए और फिर इस शहर के मतलिक बताया गया है कि वो किस जगा वाके है तो इस इंफर्मेशन के मतलिक दो तरह से सवाल बनाए जा सकते है एक सवाल तो ये हो सकता है कि रसूल अल्लाव अल्यवाले वासलम कहां पैदा हुए और दूसरा सवाल ये हो सकता है कि मक्का जो है वो किस जगा वाके है तो लहाज़ा इनी सवालों को मैंने यहां इंगलिश में लिख दिया है आप भी इने लिख सकते हैं यह है वेर वास रसूल बॉर्न या रसूल कहां पैदा हुए या फिर वेर इस मक्का लोकेटट यह सवाल भी आ सकता है कि मक्का किस जगा वाके है तो इन में से पहले सवाल का जो जवाब है वो तो यह होगा रसूल वास बॉर्न इन दे सिटी ओव मक्का विच इस अबाओ फिफ्टी माल्स फ्रॉम रेट सी लेकिन अगर इस हिस्से में इस सवाल पर गौर किया जाए वेर इस मक्का लोकेटटट तो फिर क्या कहेंगे फिर यहां से हम लिखेंगे मक्का इस अबाओ फिफ्टी माल्स फ्रॉम दे रेट सी बस यह इसका जवाब होगा अब अगर इन सवालों की वेटिज पर गौर किया जाए तो जो सवाल रसूल की पैदाश से मतालख है यह मुम्किन है दो नमबरों का हो जाए क्योंकि इसमें अगर दो नमबरों का हो फर्स कीजिए तो फिर इसमें आप क्या बताएंगे ना सिर्फ शेहर का बताएंगे बलकि उस शेहर के मतालख भी बताएंगे किस जगह located है, इस तरह से ये two points हो जाएंगे और वेटिज के लिहाँ से आपका जवाब पूरा मुकमल हो जाएगा और फर्स कीजिए अगर ये सिर्फ एक नमर का हो तो तब भी कोशश कीजिए कि आप ये बताएं कि रसूल जो है, वो मक्का में पैदा हुए और साथ ही ये भी बता दें कि वो किस जगह है, यानि मक्का किस जगह वाकि है क्योंकि इससे ये भी पता चलेगा कि आपने पैसेश को बहुत अच्छी तरह से पढ़ रखा है और आपकी इसके मतालिख खासी मालूमात है लेकिन एक या दो नमबरों के सवाल में सिर्फ इतना ही जवाब काफी होगा इसके लावा आपने मजीद तफसील में नहीं जाना कि मक्का किस किसम की सर्जमीन है या इससे पहले जो जुमले हमने पढ़े थे उनको बीच में शामल करने की ज़रूरत नहीं है हाँ अलबता अगर यहां जो इस सवाल की वेटेज है वो तीन या चार नमबरों से तक हो तो फिर आप उन बातों को भी शामल कर सकते हैं तो इस तरह से जो शॉर्ट क्वेस्टन्स या आंसर्स हैं वो आपको हल्प करेंगे इम्तिहान के या परचे के ऊस हिस्से में जहां objective type questions दीए जाते हैं यानी जो कम waitage वाले सवाल होते हैं जबके इस practice को करते वरत इस बात को जहन में लाना कि अगर जहादा waitage के सवाल होगा तो आप कितनी information को बीच में शामल करेंगे तो ये चीज जो ही आपको help करेगी subjective type या long questions के answers में जो के इम्तिहानी पर्चे का दूसरा हिस्सा होता है तो इस तरह से ये practice जो है ये आपको दोनों ही तरह के सवालों में मदद करेगी यानि objective type questions और subjective type questions तो लहाज़ा आप इस वीडियो की मदद से इस टेकनीक को सीखने की कोशिश कीजिए क्योंकि ये चेकनीक ना सिर्फ आपको इम्तिहानों में मदद करेगी बलकि आपको किसी भी मदगून को पढ़ने और समझने में भी मदद देगी और आइस्ता आइस्ता आप अंग्रेजी जबान को पढ़ने और समझने में एक खासा अबूर हासल कर लेंगे